जय हिंद स्टूडेंट्स, I hope कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और आप सभी की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी के लिए सिक्स क्लास के NCERT में आज हम हिस्ट्री सब्जेक्ट में सेवन्थ चैप्टर पढ़ने वाले हैं। इस सातवें चैप्टर में क्या है ये हम आगे देखते हैं। पेशेंस रख करके, धैर्य रख करके पढ़िएगा, हर एक चीज आसानी से समझ में आएंगी और इसके साथ ही क्या इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए ये भी हम बताते जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का इस चैप्टर का नाम है राज्य से साम्राज्य। यहाँ पर स्टूडेंट के मन में कुछ सवाल होंगे सबसे पहले और वहीं से चैप्टर शुरू होगा। रोशन के रुपए। जन्मदिन पर रोशन को दादाजी से कड़क नोट मिले। उसने उन्हें अपने हाथ में दबा रखा था। उस एक नया सीडी खरीदने का बहुत मन था, लेकिन साथ ही वह बिल्कुल नए कड़क नोटों को देखना और छूकर महसूस करना चाहती थी। तभी उसने पाया कि सभी नोटों में दाहिनी तरफ गांधी जी का मुस्कुराता चेहरा बना हुआ था और बाईं तरफ छोटे-छोटे शेर चित्रित थे। उसने सोचा, आखिर यहाँ शेर क्यों बने हुए हैं। यहाँ देख के लगता है कि बच्चों के मन में कैसे-कैसे सवाल आते हैं, जहाँ से कोई चैप्टर शुरू ही हो जाती है। और एक कुछ बच्चे होते हैं जिनके मन में कोई सवाल ही नहीं आता। तो ध्यान देने वाली बात है कि अगर आपके मन में या आपके यहाँ बच्चों के मन में ऐसे सवाल आते हैं तो उनका भविष्य बेहतर है, वो बेहतरीन की ओर जा रहे हैं। बस ये है कि जब वो सवाल पूछे तो आप परेशान नहीं हो। अगर आपको जवाब आता है तो जवाब दीजिए, नहीं आता है तो कहिए कि आप अपने टीचर से पूछिए अगर वो स्कूल जाते हैं तो। और अगर वो अभी घर पे ही स्कूल नहीं जाते हैं तो जवाब ढूंढ कर दीजिए, पर उनके सवाल जवाब बने रहने चाहिए। हम जिन शेरों के चित्र रुपए पैसों पर देखते हैं उनका एक लंबा इतिहास है। उन्हें पत्थरों को काट कर बनाया गया और फिर उन्हें सारनाथ में एक विशाल स्तंभ पर स्थापित किया गया था। ये वाली लाइन आपको याद रखना है। सारनाथ में एक विशाल स्तंभ स्थापित किया गया था शेरों का। आप एक रुपए का सिक्का भी लेंगे तो उसमें देखेंगे कि पीछे सत्यमेव जयते, ये शेरों वाला स्तंभ शेर जो है जिसमें सत्यमेव जयते लिखा रहता है, ये निशान होता है। बाकी नोटों में भी आप देखेंगे तो इस चीज के बारे में आपको पता होना चाहिए ये कौन सा स्तंभ है और ये सारनाथ में ये स्तंभ स्थापित किया गया है। किसने किया ये हम आगे देखते हैं। इतिहास के महानतम राजाओं में एक अशोक के निर्देश पर इसके जैसे कई स्तंभों और पत्थरों पर अभिलेख उत्कीर्ण किए गए। इसके पहले कि हम यह जाने कि इन अभिलेखों में क्या लिखा है, यह समझने की कोशिश करें कि उनके राज्य को साम्राज्य क्यों कहा जाता है।
अशोक जिस साम्राज्य पर शासन करते थे उसकी स्थापना उनके दादा चंद्रगुप्त मौर्य ने लगभग 2300 साल पहले की थी। ये आपको एग्जाम के अकॉर्डिंग याद रखना है। अशोक के साम्राज्य को चंद्रगुप्त मौर्य ने स्थापित किया था और 2300 साल पहले चाणक्य, जिसे हम कौटिल्य भी कहते हैं, के नाम का एक बुद्धिमान व्यक्ति ने नाम के एक बुद्धिमान व्यक्ति ने चंद्रगुप्त की सहायता की थी। चाणक्य कौटिल्य का नाम भी आप लोगों ने सुन रखा हुआ है। तो उसने यहाँ पर चंद्रगुप्त की मदद की थी। चाणक्य के कई विचार हमें अर्थशास्त्र नाम की किताब में मिलते हैं। अर्थशास्त्र एक किताब है जिसमें आप देखते हैं चाणक्य के अपने कई विचार हैं। तो ये आपको याद रखना है एग्जाम के बेस पर, ये याद रखना है, ये ठीक कर लो आप। इसके बाद साम्राज्य में बहुत से नगर थे जिन्हें हम मानचित्र में देखेंगे। इनमें साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र, उज्जैन और तक्षशिला जैसे नगर प्रमुख थे। पाटलिपुत्र, उज्जैन और तक्षशिला ये कुछ इंपॉर्टेंट थे जगह। तक्षशिला उत्तर पश्चिम और मध्य एशिया के लिए आने जाने का मार्ग था। दूसरी ओर उज्जैन भा-, उत्तरी भारत से दक्षिणी भारत जाने वाले रास्ते में पड़ता था। शायद नगरों में व्यापारी, सरकारी अधिकारी और शिल्पकार रहा करते थे। एक तरफ जो तक्षशिला है, तक्षशिला आज के टाइम में पाकिस्तान में है। और देखिए योगी कि उसने कहा कि तक्षशिला उत्तर पश्चिम, हमने बताया था कि ये पूर्व है, ये उत्तर है, ये पश्चिम है और ये दक्षिण है। अब ये वाला जो एरिया है ये उत्तर पश्चिम मिला के है, ये वाला एरिया उत्तर पूर्व, ये एरिया पश्चिम दक्षिण, ये एरिया दक्षिण पूर्व, ठीक है। इसने कहा तक्षशिला उत्तर पश्चिम और मध्य एशिया, ये वाला उत्तर पश्चिम वाला एरिया और पूरा मध्य एशिया वाला एरिया कवर किया। और ये दूसरी तरफ जहां है, क्या बोला, उज्जैन उत्तरी भारत में, ये वाला जो लेवल है या ये दिशा में है, वो उत्तरी भारत से दक्षिणी भारत तक जाने के लिए उज्जैन का रास्ता रहा करता था। अनुमान लगाया जा रहा है कि इसके बीच में जरूर व्यापारी, सरकारी अधिकारी और शिल्पकार रहा करते थे। अब यहाँ पर साथ में बताया गया है वंश। जब एक ही परिवार के कई सदस्य एक के बाद एक राजा बनते हैं तो उन्हें एक ही वंश का कहा जाता है। मौर्य वंश में तीन महत्वपूर्ण राजा हुए, चंद्रगुप्त, उसका बेटा बिंदुसार और बिंदुसार का पुत्र अशोक। ये आपको याद रखना है, चंद्रगुप्त, बिंदुसार और अशोक। वंश क्या होता है वैसे तो आपको पहले से ही पता है, यहाँ पर हम बस शॉर्ट में थोड़ी डिटेल को समझ रहे हैं।
जिन जगहों पर अशोक के शिलालेख मिले हैं उन्हें लाल बिंदुओं से दिखाया गया है। ये सारे इलाके साम्राज्य के भीतर थे। तो यहाँ पे नीचे मानचित्र है, वो हम थोड़ा आगे देखते हैं। इसके साथ ही साम्राज्य के बहुत बड़े क्षेत्रों में किसानों और पशुपालकों के गांव बसे हुए थे। साम्राज्य के बहुत बड़े वाले एरिया में मध्य भारत जैसे इलाकों में ज्यादातर हिस्सा जंगलों से भरा हुआ था। वहां पर लोग फल फूल का संग्रहण और जानवरों का शिकार करके जीविका चलाते थे। साम्राज्य के अलग-अलग इलाकों में लोग भिन्न-भिन्न भाषाएं बोलते थे। वे लोग शायद अलग-अलग प्रकार का भोजन करते थे और यहाँ तक कि अलग-अलग किस्म की पोशाक भी पहनते थे। यहाँ पर एग्जाम के अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है, आप केवल जान लें, एक बार पढ़ लें कि उस टाइम पर साम्राज्य में कौन कैसे रहता, खाता पीता था, जनरली वाली चीजें। अब बात करते हैं, यहाँ पर बताया है कि जिन जगहों पर अशोक के शिलालेख मिले उन्हें लाल बिंदुओं से दिखाया गया है। तो यहाँ पर ये मैप है, मैप में आप ध्यान देना, लाल बिंदुओं से दिखाया गया है। यहाँ से शुरू करते हैं। ये है कांधार, लंपक, मनसेहरा, सहबाजगढ़ी, कालसी, टोपरा, बहापुर, मेरठ। अशोक के जो शिलालेख मिले हैं उन जगहों की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। इसके बाद है लुम्बिनी, यमपुरवा, लौरिया, सारनाथ, कौशाम्बी, इलाहाबाद, रूपनाथ, गुज्जर, सांची, पनगुररिया, सोपारा, गिरनार, सन्नति, कलिंग, जौगढ़, धौली। इसके अलावा है मस्की, एरागुड़ी, ब्रह्मागिरी। ये ऐसे जगह हैं जहां पर अशोक के शिलालेख मिले हुए हैं। तो कितनी ज्यादा मात्रा में अशोक के शिलालेख मिले हुए हैं, यहाँ पर हमने जगहों के नाम आपको बता दिया, वो भी मैप के अकॉर्डिंग जो इम्पोर्टेंट है। अब इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है यहाँ पे, राज्य साम्राज्य से कैसे भिन्न है। सवाल तो आना चाहिए कि एक है साम्राज्य और एक है राज्य, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। क्योंकि साम्राज्य राज्यों से बड़े होते हैं। सबसे पहला कि साम्राज्य राज्य से बड़ा होता है और उनकी रक्षा के लिए बड़ी सेनाओं की जरूरत होती है, इसलिए सम्राटों को राजाओं की तुलना में ज्यादा संसाधनों की जरूरत होती थी। इसलिए साम्राज्य अलग हुआ करता था, राज्य अलग हुआ करता था। राजा अलग है और सम्राट अलग है। यहाँ से आपको अंतर समझ में आया। इसी कारण उन्हें बड़ी संख्या में कर इकट्ठा करने वाले अधिकारियों की जरूरत होती थी।
तो चलिए यहाँ पर राज्य और साम्राज्य में अंतर तो आपको समझ में आया होगा। इससे पहले आपने इस वर्ड पर ध्यान दिया हो या ना दिया हो, लेकिन यहाँ पर ध्यान दे दिया। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है साम्राज्य का प्रशासन। साम्राज्य के प्रशासन की ओर हम ध्यान देते हैं, क्योंकि मौर्य साम्राज्य बहुत बड़ा था, इसलिए अलग-अलग हिस्सों पर अलग-अलग ढंग से शासन किया जाता था। एक बार फिर ध्यान देते हैं, को पता होना चाहिए मौर्य साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। उसका बेटा था बिंदुसार और बिंदुसार का बेटा था अशोक। ये तीन पीढ़ी जो चली है ये इंपॉर्टेंट वाले पीढ़ी हैं, जिनका नाम आप इतिहास में देखते हैं, जिनसे रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं यूपीएससी में भी और बाकी स्टेट पीसीएस में भी। पाटलिपुत्र और उसके आसपास के इलाकों पर सम्राट का सीधा नियंत्रण था। इसका मतलब यह हुआ कि इस इलाके के गांव और शहरों के किसानों, पशुपालकों, शिल्पकारों, व्यापारियों से कर इकट्ठा करने के लिए राजा अधिकारियों की नियुक्ति करता था। जो राजा के आदेशों का उल्लंघन करते थे, अधिकारी उनको सजा भी देते थे। इनमें से कई अधिकारियों को वेतन भी दिया जाता था। याद रखना है, साम्राज्य को संभालने के लिए जो सम्राट रहे हैं वो अधिकारी रखते थे और अधिकारी को वेतन दिया जाता था। वेतन में क्या होता है अगर आगे बताया हुआ है तो हम उसके बारे में जानेंगे। संदेशवाहक एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे और राजा के जासूस अधिकारियों के कार्यकलाप पर नजर रखते थे। तो यहाँ पर कुछ चीजें हैं जो आपको याद रखना है। मौर्य साम्राज्य में क्या-क्या होता था। राजा के आदेश उल्लंघन करने पर अधिकारी सजा देते थे, अधिकारियों को वेतन मिलता था और जो संदेशवाहक रहा करते थे वो जगह-जगह घूमते थे, राजा के जासूस और अधिकारी के कार्यकलाप पर नजर रखते थे। ये आपसे स्टेटमेंट के तौर पर पूछा जा सकता है, तो ये आप शॉर्ट में अपने आप में एक दो बार देख लेना। इन सबके ऊपर सम्राट था जो राजपरिवार, वरिष्ठ मंत्रियों की सहायता से सब पर नियंत्रण रखता था। मौर्य साम्राज्य के भीतर कई छोटे क्षेत्र या प्रांत थे। इन पर तक्षशिला या उज्जैन जैसी प्रांतीय राजधानियों से शासन किया जाता था। उस टाइम पर तक्षशिला, उज्जैन ये राजधानी के रूप में रहे हैं। कुछ हद तक पाटलिपुत्र से इन क्षेत्रों पर नियंत्रण रखा जाता था और अक्सर राजकुमारों को वहां का राज्यपाल या गवर्नर बनाकर भेजा जाता था। लेकिन ऐसा लगता है कि इन जगहों पर स्थानीय परंपराओं और नियमों को ही माना जाता था। यहाँ अनुमान लगाया जा रहा है कि जहाँ पर सम्राट की अपनी पहुंच डायरेक्टली नहीं हो पाती थी, वहां पर राजकुमारों को नियुक्त किया जाता था एज अ गवर्नर या राज्यपाल के रूप में, और वो लोग कुछ चीजों में अपने नियम बनाते थे और कुछ चीजों में जो वहाँ नियम था उसी को फॉलो करते हुए पूरे राज्य को चलाते थे।
प्रादेशिक केंद्रों के बीच विस्तृत क्षेत्र था। इनके इलाकों में मौर्य शासक सिर्फ मार्गों और नदियों पर नियंत्रण रखने की कोशिश करते थे, जो कि आवागमन के लिए महत्वपूर्ण थे। यहाँ से उन्हें जो भी संसाधन कर और भेंट के रूप में मिलते थे उसे इकट्ठा किया जाता था। उदाहरण के लिए अर्थशास्त्र में यह लिखा है कि उत्तर पश्चिम कंबल के लिए और दक्षिण भारत सोने और कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। संभव है कि संसाधन नजराने के रूप में इकट्ठे किए जाते थे। अब यहाँ पर एग्जाम के तौर पर हमें फोकस करना है। यहाँ कहा गया है कि अर्थशास्त्र में ये चीज लिखी हुई है, उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम किधर है? हमने बताया था कि इस वाले एरिया में जो है वो उत्तर पश्चिम है, तो उत्तर पश्चिम वाले एरिया से कंबल शायद मिलता था इनको, कंबल तो कंबल के लिए फेमस था। और जो दक्षिण वाला भारत था, दक्षिण भारत, वो सोने और कीमती पत्थरों के लिए फेमस था। तो ये एग्जाम के लिए आपको याद रखना है। हम मौर्य साम्राज्य के बारे में अभी यहाँ पर बात कर रहे हैं इस वजह से। तो मौर्य साम्राज्य में क्या क्या था? अंत में जंगल वाले इलाके आते थे, वहां रहने वाले लोग काफी हद तक स्वतंत्र थे। उनसे यह उम्मीद की जाती थी कि वे मौर्य पदाधिकारियों को हाथी, लकड़ी, मधु और मोम जैसी चीजें ला करके दें। तो यहाँ पर नजराना जैसे शब्दों का भी यूज हुआ है। ये क्या है वैसे तो आपको पता होगा, फिर भी यहाँ पर थोड़ा सा देख लेते हैं। नजराना जहाँ कर नियंत्रित ढंग से इकट्ठे किए जाते थे, वहीं नजराना अनियमित रूप से जब भी संभव हो इकट्ठा किया जाता था। ऐसे नजराने विविध पदार्थों के रूप में प्रायः ऐसे लोगों से लिए जाते थे जो स्वेच्छा से इसे देते थे। क्या होता है नजराना? अनियमित होता है, कोई निश्चित नहीं होता, निश्चित डेट नहीं होती है। यहाँ पर मन से कोई भी चीज भेंट के रूप में दे दी जाती थी और वही होता था नजराना। इसके बाद है राजधानी में सम्राट। अब राजधानी में सम्राट के बारे में क्या लिखा हुआ ये देखते हैं। मेगस्थनीज चंद्रगुप्त के दरबार में पश्चिम एशिया के यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। मेगस्थनीज ने जो कुछ देखा उसका विवरण दिया। यहाँ पर एग्जाम के लिए कुछ लाइनें इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले चंद्रगुप्त के दरबार में मेगस्थनीज पहुंचा था। मेगस्थनीज एक पश्चिम एशिया के यूनानी राजा थे सेल्यूकस निकेटर। उसी ने राजदूत बनाकर मेगस्थनीज को चंद्रगुप्त मौर्य के पास भेजा था। तो ये चीज याद रखना है। यहाँ हम उसके विवरण का एक अंश दे रहे हैं। मेगस्थनीज ने अपनी एक बुक लिखी हुई है इंडिका। उस इंडिका में पूरा विवरण दिया हुआ है, तो उनमें से कुछ अंश को उठा करके यहाँ पर हमें बताया गया है।
सम्राट का जनता के सामने आने के अवसरों पर शोभा यात्रा के रूप में जश्न मनाया जाता है। उन्हें एक सोने की पालकी में ले जाया जाता था। राजा को सोने की पालकी में ले जाया जाता था। उनके अंगरक्षक सोने और चांदी से अलंकृत हाथियों पर सवार रहते थे। कुछ अंगरक्षक पेड़ों को लेकर चलते हैं। इन पेड़ों पर प्रशिक्षित तोतों को एक झुंड रहता था। साथ में पेड़ भी ले जाते थे। उस पेड़ में तोतों का झुंड होता था, पैरट का, जो सम्राट के सिर के चारों तरफ चक्कर लगाता रहता है। राजा सामान्यतः हथियारबंद महिलाओं से घिरे होते हैं। वे हमेशा इस बात से डरे रहते हैं कि कहीं कोई उनकी हत्या करने की कोशिश ना करे। अब डर तो रहेगा, इतने बड़े साम्राज्य के आप सम्राट हैं तो डर तो रहेगा। खाना खाने के पहले खास नौकर उस खाने को चखते। वे लगातार दो रात एक ही कमरे में नहीं सोते थे। तो कुछ इस तरीके से सम्राट का अपना नियम था। यहाँ पर पाटलिपुत्र, जो आज का पटना पत्र, उसके बारे में भी मेगस्थनीज ने लिखा हुआ है। यह एक विशाल और खूबसूरत नगर है। यह एक विशाल प्राचीर से घिरा हुआ है, जिसमें 570 बुर्ज और 64 द्वार हैं। ये आपको एग्जाम के तौर पर याद रखना है। मेगस्थनीज ने पाटलिपुत्र के बारे में लिखा हुआ है कि वहां पर एक विशाल प्राचीर था, 570 बुर्ज थे और 64 द्वार हैं। दो और तीन मंजिल वाले घर लकड़ी और कच्ची ईंटों से बने हुए हैं। राजा का महल भी काठ से बना है, जिसे पत्थर की नक्काशी से अलंकृत किया गया है। यह चारों तरफ से उद्यानों और चिड़ियों के लिए बने बसेरों से घिरा हुआ है। तो ये थोड़ा सा याद रखना है कि मेगस्थनीज ने ये ये चीजें पाटलिपुत्र के बारे में लिखा हुआ है। एक बार जाने रहेंगे, एक दो बार पढ़ना तो ये चीजें याद हो जाएंगी। स्टेटमेंट के तौर पर आपसे ये चीजें पूछी जा सकती हैं। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक क्या है, इस पर ध्यान देते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है अशोक एक अनोखा सम्राट। यहाँ पर अब हम अशोक के बारे में जानते हैं। अशोक मौर्य वंश के सबसे प्रसिद्ध शासक थे। वे ऐसे पहले शासक थे जिन्होंने अभिलेखों द्वारा जनता तक अपने संदेश पहुंचाने की कोशिश की। अशोक के ज्यादातर अभिलेख प्राकृत और ब्राह्मी लिपि में हैं। तो एग्जाम में ये इंपॉर्टेंट है। अशोक ने ज्यादातर से जो अपने अभिलेख लिखवाए हुए हैं वो प्राकृत भाषा में है या फिर ब्राह्मी लिपि में है, ठीक है। इसके बाद अशोक का कलिंग युद्ध, इसके बारे में भी, कलिंग युद्ध के बारे में एग्जाम में पूछता है। कलिंग तटवर्ती उड़ीसा का प्राचीन नाम है। जो उड़ीसा का प्राचीन नाम है वही कलिंग है। अशोक ने कलिंग को जीतने के लिए एक युद्ध लड़ा, लेकिन युद्ध जनित हिंसा और खून खराबा देखकर उन्हें युद्ध से वितृष्णा हो गई, मतलब कि यहाँ पर से युद्ध से घृणा टाइप का हो गया।
उन्होंने निर्णय लिया कि वे भविष्य में कभी युद्ध नहीं करेंगे। एग्जाम के लिए आपको ये याद रखना है। कलिंग कहाँ है तो आपको पता होना चाहिए उड़ीसा में, या यूं कहो कि उड़ीसा का ही प्राचीन नाम कलिंग है। कलिंग युद्ध का वर्णन करता हुआ अशोक का अभिलेख। अब अशोक का कौन सा अभिलेख क्या बता रहा है, किस चीज के बारे में बता रहा है, ये हम जानते हैं। अपने एक अभिलेख में अशोक ने यह बात कही, राजा बनने के आठ साल बाद मैंने कलिंग विजय की। लगभग डेढ़ लाख लोग बंदी बना लिए गए, एक लाख से भी ज्यादा लोग मारे गए। इससे मुझे अपार दुख हुआ। क्यों? जब किसी स्वतंत्र देश को जीता जाता है तो लाखों लोग मारे जाते हैं और बहुत सारे बंदी बनाए जाते हैं। इसमें ब्राह्मण और श्रमण भी मारे जाते हैं। जो लोग अपने सगे संबंधी और मित्रों को बहुत प्यार करते हैं तथा दासों और मृतकों के प्रति दयावान होते हैं, वे भी युद्ध में या तो मारे जाते हैं या अपने प्रियजनों को खो देते हैं। इसलिए मुझे पश्चाताप हो रहा है। अब मैंने धम्म पालन करने और दूसरों को इसकी इच्छा शिक्षा देने का निश्चय किया है। मैं मानता हूं कि धम्म के माध्यम से लोगों का दिल जीतना बलपूर्वक विजय पाने से ज्यादा अच्छा है। मैं यह अभिलेख भविष्य के लिए एक संदेश के रूप में इसलिए उत्कीर्ण कर रहा हूं कि मेरे बाद मेरे बेटे और पोते भी युद्ध ना करें। तो यहाँ पर इस विचार को आपको ध्यान रखना है। धम्म के माध्यम से लोगों को दिल जीतना बल बलपूर्वक विजय करने से ज्यादा बेहतर होता है। ये किस शासक ने कहा था या किस शासक ने माना था इस बात को, तो अशोक का नाम इस चीज के लिए फेमस होता है। अब इसके साथ ही अब हेडलाइन है, अशोक का धम्म क्या था। अशोक के धम्म में किसी देवता की पूजा अथवा किसी कर्मकांड की आवश्यकता नहीं थी। मतलब ना इसमें पूजा करना है ना कोई कर्मकांड करना है। जैसा पिता अपने बच्चे को अच्छे व्यवहार की शिक्षा देते हैं, वैसे ही यह उनका कर्तव्य था कि अपनी प्रजा को निर्देश दें। वे बुद्ध के उपदेशों से भी प्रेरित हुए। उनका मानना केवल इतना था कि जैसे बच्चे को पिता पापा हैं वो अच्छी चीजें सिखाते हैं, अच्छी शिक्षा देते हैं ताकि बच्चों की जिंदगी बेहतर हो सके। वैसे ही यहाँ पर राजा अपने आप को पिता की जगह रख करके और प्रजा को निर्देश देते हैं और कुछ बुद्ध के उपदेश होते हैं उनसे भी प्रभावित हुए होते हैं और उनकी बातों को भी फॉलो करते हैं। ऐसी कई समस्याएं थी जिनके लिए उनमें संवेदना थी। उनके साम्राज्य में अलग-अलग धर्मों को मानने वाले लोग थे।
और इससे कई बार टकराव पैदा हो जाता था। जानवरों की बलि चढ़ाई जाती थी, दासों और नौकरों के साथ क्रूर व्यवहार किया जाता था। इनके अलावा परिवार में व पड़ोसियों के बीच भी झगड़े होते रहते थे। ये तो नॉर्मल चीज है जो आज भी होता है। अशोक ने यह महसूस किया कि इन समस्याओं का निदान उनका कर्तव्य है, इसीलिए उन्होंने धम्म महामात नाम के अधिकारियों की नियुक्ति की जो जगह-जगह जाकर धम्म की शिक्षा देते थे। तो इतनी सारी परेशानियों को दूर करने के लिए, उसका निवारण ढूँढने के लिए उन्होंने एक अधिकारी धम्म महामात, इस अधिकारी की नियुक्ति की और धम्म की प्रचार जगह-जगह जाकर के किया। तो ये आपको याद रखना है इस अधिकारी का नाम, और ये इसका काम था जगह-जगह जाकर धम्म की शिक्षा देना। इसके बाद है, इसके अतिरिक्त अशोक ने अपने संदेश कई स्थानों पर शिलाओं और स्तंभों पर खुदवा दिए। अधिकारियों को यह निर्देश दिया कि वे राजा के संदेश को उन लोगों को पढ़कर सुनाएँ जो खुद पढ़ नहीं सकते थे। अशोक ने धम्म के विचारों को प्रसारित करने के लिए सीरिया, मिस्र, ग्रीस में दूत भेजे। कहाँ कहाँ? सीरिया, मिस्र और ग्रीस में, ये आपको याद रखना है। अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को भी इसी कार्य हेतु उसने श्रीलंका भेजा था। तो ये आपको एग्जाम के लिए याद रखना है, सिविल सर्विसेज के लिए भी और स्टेट पीसीएस के लिए भी। इनके दो बच्चे थे, एक बेटा एक बेटी। बेटे का नाम महेंद्र था और बेटी का नाम संघमित्रा था। इन दोनों को धम्म के प्रचार के लिए दूत बना करके श्रीलंका भेजा गया था। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। इसके साथ इसके अलावा यहाँ पर एक इमेज है, इस इमेज को देखो तो इसमें लिखा हुआ है उत्कृष्ट पॉलिश करने वाले पत्थर की इस मूर्ति को देखो, यह बिहार के रामपुरवा में मिले एक मौर्यकालीन स्तंभ का हिस्सा है। अभी इसे राष्ट्रपति भवन में रखा गया है। यह उस समय की मूर्ति कला का एक नमूना है। तो इसे आप देखिए, ये मिला हुआ है, ये मूर्ति है जो 2300 साल पहले तैयार की गई थी और अभी तक इसकी नक्काशी बनी हुई है। इसके बाद है उन्होंने सड़कें बनवाई, कुएँ खुदवाए, विश्राम गृह बनवाए। क्या-क्या काम किया ये भी आपको याद होना चाहिए मेंस एग्जाम में लिखने के लिए, और उसके अलावा नॉर्मली भी आपको पता हो। सड़कें बनवाई, कुएँ खुदवाए, विश्राम गृह बनवाए। इसके अलावा उन्होंने मनुष्य व जानवरों की चिकित्सा की भी व्यवस्था की, ये उनके काम थे। इसके अलावा अपनी प्रजा के लिए अशोक के क्या-क्या संदेश रहे हैं ये भी आप जान लें। लोग विभिन्न अवसरों पर अनुष्ठान करते हैं। उदाहरण के लिए जब वे बीमार होते हैं, जब उनके बच्चों का विवाह होता है, बच्चों के जन्म पर और जब यात्रा शुरू करते हैं, तब वे तरह-तरह के अनुष्ठान करते हैं। ये कर्मकांड किसी काम के नहीं हैं।
इसके बदले यदि लोग दूसरी रीतियों को माने तो वह ज्यादा फलदायी होगा। ये अन्य प्रकार की रीतियां क्या हैं? तो यहाँ पर अशोक ने लिखवाया है या अशोक जनता तक पहुंचाती है ये बात, अपने दासों और नौकरों के साथ अच्छा व्यवहार करना, बड़ों का आदर करना, सभी जीवों पर दया करना और ब्राह्मणों तथा श्रमणों को दान देना। अपने धर्म की प्रशंसा या दूसरे धर्म की निंदा करना दोनों ही बातें गलत है। हर किसी को दूसरे धर्म का आदर करना चाहिए। यदि कोई अपने धर्म की बड़ाई और दूसरे धर्म की बुराई करता है तो वह वास्तव में अपने धर्म को ज्यादा नुकसान पहुंचा रहा है। इसलिए हर किसी को दूसरे के धर्म के प्रमुख विश्वासों को समझने की कोशिश करते हुए उसका आदर करना चाहिए। ये तो ये तो आज भी हमें और बाकी सब लोगों को शिक्षा दी जाती है कि अपने धर्म के साथ साथ दूसरे धर्म की भी आदर करें, और वही चीज यहाँ पर अशोक ने अपनी प्रजा को कहा है। इसके बाद ब्राह्मी लिपि, आधुनिक भारत की ज्यादातर लिपियां पिछले सैकड़ों वर्षों में ब्राह्मी लिपि से उत्पन्न हुई हैं। यहाँ पर ये देख सकते हैं ये ब्राह्मी लिपि में कौन सी चीजें हैं। ये सबसे पहले आरंभिक ब्राह्मी है, फिर देवनागरी, हिंदी, बांग्ला, मलयालम और तमिल। यहाँ आप आ अक्षर को अलग-अलग भाषाओं की लिपियों में देख सकते हैं। तो ये केवल आ अनार जो होता है उसे इस तरीके से लिखा गया है, ये दिखाया गया है। और यहाँ पर हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। तो क्योंकि ये सिक्स क्लास के NCERT है, सिक्स क्लास के बच्चों को ध्यान में रख करके उतनी ही इंफॉर्मेशन यहाँ पर बच्चों को दी जा रही है जितना वो याद रख सके। ध्यान रखिए, आपके सिविल सर्विस एग्जाम के अकॉर्डिंग जो मोस्ट इंपॉर्टेंट और भी इंफॉर्मेशन है वो इंफॉर्मेशन आपको आगे के क्लासेस में मिलेंगी। इसके साथ ही कहा जाता है कि आप सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी के लिए NCERT के बाद कोई बेस्ट बुक लें जिसमें सब कुछ हो और उस बुक को आप पढ़िए। तो यहाँ पर भी कुछ वैसा ही है। फिलहाल हम NCERT बेसिक चीज़ों को जानने के लिए पढ़ रहे हैं, उनमें से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, कुछ इंपॉर्टेंट लाइनें हैं जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, हम उसे भी ध्यान दे रहे हैं। तो आज की क्लास में केवल इतने, मिलते हैं नए क्लास में नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।